नमस्कार दोस्तों, मैं रवि कुमार। आज मैं लेकर आया हूँ एक नई जगह को आपके सामने, जिसका इतिहास अपने आप में इंटरेस्टिंग और मज़ेदार है। दोस्तों, आज हम इतिहास की एक नई कड़ी को आपके सामने पेश करेंगे, जिसका नाम है Chini Ka Rauza. दोस्तों, हमारे पीछे आप देख रहे होंगे ये बड़ी सी इमारत, इसे ही Chini Ka Rauza कहा जाता है। चलिए हम पास में चलते हैं और आपको इतिहास के, इसके इतिहास के बारे में और भी कई चीज़ें बताते हैं। चलिए दोस्तों, अगर इसके स्ट्रक्चर की बात की जाए तो ये एक आयताकार फॉर्म में बना हुआ है, स्क्वायर फॉर्म में बना हुआ है। इसके चारों तरफ चार पिलर बनाए गए हैं, जो छोटे-छोटे पिलर हैं, और एक सेंटर में एक है ना बड़ा गुंबद बनाया गया है, जो इसकी खूबसूरती को और भी उस समय चार चांद लगा दिया करता होगा। और इसके नीचे एक अर्ज बना हुआ है। दोस्तों, अर्ज हम है ना द्वार को कहते हैं, जिस फॉर्म में द्वार बना होता है उसे ही अर्ज कहते हैं। कई प्रकार के होते हैं दोस्तों, लेकिन इस, इस वाले अर्ज को टू अर्ज के नाम से जाना जाता है। चलिए चलते हैं हम और नज़दीक इसके, और आपको और भी इतिहास से जुड़ी इसकी बातों को, बातों की जानकारी देते हैं। दोस्तों, इसे Chini Ka Rauza किस लिए कहा जाता है, क्यों कहा जाता है, ये हम आपको बाद में बताएंगे। लेकिन हम बता दें आपको क्योंकि इसका जो निर्माण कराया गया था वो कराया गया था शुक्रुल्ला सिराजी अफजल खान के द्वारा। जो इसका निर्माण किया गया था वो किया गया था 1628 से लेकर 1639 तक, और सिराजी शुक्रुल्ला अफजल खान ने इनका निर्माण कराया था अपने मकबरे के तौर पर। दोस्तों, हम बताएं आपको शुक्रुल्ला सिराजी अफजल खान की जो मौत हो गई थी वो हुई थी लाहौर में सन सोलह सौ उनतालीस ईस्वी में। लेकिन उनकी अपनी इच्छा के अनुसार उन्हें वहाँ से यहाँ पर लाया, लाया गया था और यहाँ पर उन्हें दफनाया गया था। चलिए हम और इसकी है ना और इसके ना स्ट्रक्चर और वास्तुकला के बारे में आपको बताते हैं दोस्तों। इसके देखा जाए तो देखा जाए तो ये आयताकार फॉर्म में बना हुआ है, जिसे है ना स्क्वायर कोन के आधार पर भी बनाया गया है। और दोस्तों इसे है ना ये जो आप नीले रंग की जो टाइलें देख रहे हैं दोस्तों, वो जो ईरान की विलुप्त हो चुकी काशीकरी कारीगरी का एक बेजोड़ नमूना है दोस्तों, क्योंकि ये टाइलें जो हैं इसे है ना काशी, काशी के नाम से ही ईरान में जाना जाता था, जिसे है ना हम है ना उसका अनुवाद किया जाए तो चीनी के तौर पर लिया जाता है। तो ये जो टाइलें हैं दोस्तों वो चीनी से बनाई गई थी, इसलिए इसे है ना Chini Ka Rauza कहा जाता है।
दोस्तों जैसे ही हम चीनी रोज़े में एंटर करते हैं फ्रंट पे, तो यहाँ पे हमें ना सबसे पहले यहाँ पे एक है ना फुहारा देखने को मिलता है, एक है ना जिसे कहते हैं टैंक देखने को मिलता है। यहाँ पे पानी भर दिया जाता होगा और यहाँ पे फुहारा चलता था, जिसको है ना अपनी सुंदरता के मतलब रोज़े के जो सुंदरता है उस पर चाँद चाँद लगा दिया करता होगा। दोस्तों जैसा कि मैंने आपको बताया, ये एक मकबरे के तौर पे बनाया गया था। सिराजी ने अपने मरने से पहले इस मकबरे का निर्माण कराया गया था। और देखिए आप है ना देख सकते हैं ये जो उल्टे फूल हैं यहाँ पे दिखाइए, ये जो उल्टे फूल हैं दोस्तों, ये शोक प्रकट करने के लिए बनाए जाते हैं। और बे बेसिकली देखा जाए तो ये है ना किसी मकबरे पर बनाए जाते हैं, क्योंकि उल्टे फूलों का मतलब ही होता है शोक प्रकट करना। और यहाँ पर देखा जाए तो जो काशीकरी कारीगरी है, जो कि ईरान की विलुप्त हो चुकी कारीगरी है, उसका ये हिंदुस्तान में एक बेजोड़ नमूना है दोस्तों, जो कि है ना पूरे हिंदुस्तान में इकलौता मकबरा बचा है या इमारत बची है। क्योंकि काशीकरी एक ऐसी कारीगरी हुआ करती है दोस्तों, जिस पर क्या है कि ईंटों और ईंटों के स्ट्रक्चर पे एक मोटा प्लास्टर जो लगाया जाता है और उस पर टेल्स लगाई जाती हैं या चीनी की टेल्स होते हैं, जैसे कि हमने आपको बाहर दिखाए, उसे काशीकरी कारीगरी कहा जाता है, जो ईरान की विलुप्त हो चुकी कारीगरी है। और उसका ये एक इकलौता नमूना बचा है, क्योंकि ईरान में विलुप्त हो चुकी है ये कारीगरी और हिंदुस्तान में एक ही नमूना बचा है दोस्तों। दोस्तों ये सन सन सोलह सौ सन सोलह सौ सन सोलह सौ अट्ठाईस ईस्वी से लेकर सन सोलह सौ उनतालीस ईस्वी तक इसका निर्माण कराया गया था। हमने बताया आपको सिराजी शुक्रुल्ला अफजल खान के द्वारा इसका निर्माण कराया गया था, जिन्होंने जिसने है ना अपने मरनो मरने से पहले इसका निर्माण किया था। और और भी इसकी बारे में हम आपको और भी जानकारी देते हैं। चलिए चलते हैं और भी आगे। दोस्तों इस मकबरे के अगर है ना बैक साइड पे हम आपको दिखा रहे हैं, हम फ्रंट से हम आपको बाद में दिखाएंगे। इसमें देखिए यहाँ पर एक दरवाज़ा बना हुआ है जो कि उस पार निकलता है दोस्तों। और इस प्रकार यहाँ पर भी एक दरवाज़ा बना हुआ है जो कि लॉक है, लेकिन दोनों खुले हुए हैं अगर खोला जाए तो। दोस्तों ये इतनी झज्जर हालत में है क्यों, इसकी एक रीज़न ये भी था दोस्तों कि जब है ना 1803 ईस्वी में जब अंग्रेज़ों ने आगरा पर कब्ज़ा किया था, जैसे कि हमने है ना आपको है ना पहले बताया था, जो लाल ताजमहल था, जो वहाँ के जो जिसमें उनका मकबरा बना हुआ है, उन्होंने जो हैंसिंग, हाँ जी, जो हैंसिंग थे, उन्होंने जब अंग्रेज़ों से युद्ध किया था तो वो मारे गए थे। 1803 की वारदात थी वो, और उसी टाइम पर जब अंग्रेज़ों ने यहाँ पर अधिकार किया था तो इसकी संरक्षण के लिए अंग्रेज़ों ने सोचा था दोस्तों। लेकिन हुआ क्या कि सन 1830 तक आते आते कई जो अधिकारी वर्ग थे या अधिकारी थे वो इस पर है ना ऐतराज़ जताने लगे थे कि हम इस चीज़ को क्यों संरक्षित कर रहे हैं। तो सन 1899 तक ये काफ़ी खस्ता हालत में पड़ा रहा था और यहाँ पर जो स्थानीय लोग थे उन्होंने यहाँ पर पशु बांधने का काम शुरू कर दिया था। मतलब पशु बाँध जाते थे और यहाँ पर रहते थे, काफ़ी गंदगी फैलाई थी और इसको काफ़ी जर्जर हालत में कर दिया था। लेकिन फिर उसके बाद लॉर्ड कर्जन ने इसकी इस दिशा पर आपत्ति जताई और इसको है ना एक संरक्षित स्थान बनाने के लिए काफ़ी प्रयास किए गए और इसको संरक्षित किया गया। तो चलिए हम आपको आगे और दिखाते हैं। दोस्तों, ये जो Chini Ka Rauza है उसके फ्रंट साइड की वीडियो है, जिसमें क्या है कि आप है ना नीली चीनी मतलब नीले रंग के टाइल्स देख रहे होंगे, जिसे काशी करी का बेजोड़ नमूना कहा जाता है, जो यहाँ पे चढ़े गए हैं, जो कि एक मोटे प्लास्टर पे इनको है ना लगाया गया था, इन्हें चीनी के द्वारा बनाया गया था, इसलिए इन्हें काशी करी टाइल्स भी बोला जाता है। तो चलिए हम आगे और दिखाते हैं हम आपको। दोस्तों, जो Chini Ka Rauza है उसके है ना हम फ्रंट साइड को आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पर प्रेजेंट टाइम में यहाँ पर है ना पेंट कर दिया गया है, जो वाइट जो आप देख रहे हैं और जो ऊपर जो आप देख रहे हैं वो जैसे वैसे का वैसे ही रखा गया है। और इधर आप देखिए यहाँ पर ये छोटा सा जो गुंबद है, यहाँ पर जो कलर्स आप देख रहे हैं ये उसी टाइम के कलर ओरिजिनल कलर्स हैं दोस्तों। लेकिन यहाँ पर ये क्या है कि इसको वाइट पेंट यहाँ पे अब बाद में कर दिया गया है। चलिए हम आपको अंदर से दिखाते हैं जो मकबरा है। चलिए दोस्तों चलते हैं हम अंदर। दोस्तों जैसा कि हमने आपको बताया था कि ये जो, जो मकबरा जो बनाया था शुक्रुल्ला सिराजी अफजल खान जी ने बनाया था, और वो ईरान से भारत आए थे। और जब भारत आए थे तो यहाँ पे जो शासन था वो जहांगीर का शासन था। उन्होंने यहाँ पर शुक्रुल्ला सिराजी जो अफजल खान थे उन्हें यहाँ पर विद्वान कवि अफजल खान की उपाधि से नवाजा गया था। और जब शाहजहां का जो शासन आया था तो इन्हें आलम, जैसे जब शाहजहां का जो शासन आया था तो इन्हें एक मंत्री और फिर प्रधानमंत्री के तौर पर नियुक्त किया गया था। देखिए यहाँ पर दो मज़ारें हैं, इसमें एक तो सिराजी अफजल खान की और उनकी बेगम की। और हम है ना चारों तरफ देखें, ऊपर चारों तरफ देखें देखें तो ब्यूटीफुल चित्रकारी की गई है एंड डिजाइनिंग की गई है, इसे पच्चीकारी भी कह सकते हैं, और बेहतरीन कलरों के साथ इसे सजाया गया है। जैसे क्या होता है कि इसके ऊपर जैसे ना काशी करी कारीगरी जो कि ईरान की विलुप्त हो, हो, हो चुकी कारीगरी है, उसका बेजोड़ नमूना यहाँ पर हमें देखने को मिलता है। दोस्तों होता क्या है कि इसमें क्या है कि मोटा प्लास्टर लगाया जाता है, उसके ऊपर जैसे ना प्लास्टर की है ना एक पतली गीली परत चढ़ाई जाती है और उसके ऊपर है ना उसको है ना उखेड़ा जाता है, जो ड्राइंग होती है या चित्र होते हैं, और फिर उनके है ना जो ऊपरी परत को है ना ढका जाता है। जैसे है वेजिटेबल कलर होते हैं या सब्जी वाले कलर होते हैं, क्योंकि नेचुरल कलरों का यूज़ किया जाता था। ऊपर और बेहद खूबसूरत दिखाओ। दोस्तों इन नीले टाइल्स का कुछ हिस्सा ही सुरक्षित बचा है जो हम आपको दिखा रहे हैं। दोस्तों मेरे पीछे आप जो छतरी देख रहे हैं, ये उस समय जैसे ना यहाँ पर यमुना नदी थी और ये एक व्यापारिक क्षेत्र के तौर पर यूज़ किया जाता था आगरा को, क्योंकि एक ये काफ़ी विकसित क्षेत्र था, क्योंकि यहाँ पे किला, ताजमहल आदि आदि इमारतें थी और यहाँ पे व्यापार किया जाता था। और ये जो छतरी आप देख रहे हैं, ये एक लाइट हाउस के रूप में यहाँ पे प्रयोग की जाती थी, क्योंकि यहाँ पे जैसे ही है ना यात्री जो आया करते थे नौका में या किसी में, तो यहाँ पर लाइट जला के इंडिकेट किया जाता था और उन्हें यहाँ पे रुकने की व्यवस्था को बताया जाता था। जैसे ये छतरी काफ़ी दोस्तों काफ़ी जर्जर हालत में टूटी हुई है, लेकिन हम आपको है ना और भी नमूना दिखाते हैं। जैसे है ना उधर वो जो छतरी दिख रही है आपको, दोस्तों ये जो छतरी दिख रही है आपको, सेम यही छतरी इस साइड बनी हुई थी जो फोर मंजिल छतरी है, और इस साइड और उस साइड मतलब दो छतरियां बनी हुई थी, लेकिन ये काफ़ी जर्जर हालत में है। इसके ऊपर के है ना दो तीन गुंबद टूट चुके हैं। और यहाँ पर है ना रास्ता हुआ करता था दोस्तों, जैसे ये भी रास्ता था और उस साइड से भी रास्ता था यहाँ पे, और इस साइड से नीचे जाने का रास्ता हुआ करता था दोस्तों। ये एक व्यापारिक क्षेत्र होने के लिए यहाँ पे जैसे ना कई व्यापारी जो आया करते थे उन्हें इंडिकेट करने के लिए कि यहाँ पे भी रुकने की व्यवस्था है, मतलब उन्हें यहाँ पे ये इंडिकेट किए जाते थे, इसे लाइट हाउस के रूप में प्रयोग किया जाता था। दोस्तों हमारे पीछे जो आप ये आकृति देख रहे हैं इधर, इसे है ना काला गुम्बद के नाम से जाना जाता है, लेकिन इतिहास में इसकी है ना क्या है कि कोई जानकारी ना होने के कारण इसके हम जैसे ना कोई इतिहासकार में यहाँ इतिहास में इसकी कोई जानकारी नहीं है जिसके बारे में हम आपको बता भी नहीं सकते। लेकिन इत-, जो जन जैसे है ना यहाँ पे जो साधारण जन है, यहाँ कुछ थोड़ी बहुत जानकारी के अनुसार बताया जाता है कि जब ये चीनी रोजे का यहाँ पर निर्माण किया गया था तो उसी टाइम पर इसका भी निर्माण किया गया। नमस्कार दोस्तों, हम आए थे आज चीनी के रोजे पर, जहाँ पे है ना, ना हमने आपको है ना एक प्राचीन इमारत के दर्शन कराए और उसके बारे में हमने आपको बताया। लेकिन है ना यहाँ की एक प्रॉब्लम है दोस्तों, यहाँ पे क्या है कि टूरिस्ट बहुत कम आते हैं, क्योंकि क्या है कि यहाँ पे एक नॉलेज भी कम है, क्योंकि यहाँ पे घूमने के लिए आते हैं और यहाँ का जो माहौल है, आसपास का जो एरिया है, काफ़ी गंदगी फैली हुई है और प्रशासन को इसमें देखना चाहिए और जो रोज़ा है उसके संरक्षण के लिए भी कोई कार्य या कदम उठाने चाहिए। कोई काफ़ी झज्जर हालत में हमें दिखाई पड़ रहा है, इसके संरक्षण के लिए भी कार्य करना चाहिए प्रशासन को। हम और भी दिखाते हैं, यहाँ पे ना थोड़ा समस्या है, उसके समा-, वो समाधान के लिए भी प्रशासन को सोचना चाहिए। देखिए जैसे यहाँ पर है ना ये गोबर, गोबर पड़ा हुआ है, काफ़ी मतलब गंदगी काफ़ी फैली हुई है। इसके बारे में प्रशासन को यहाँ पे सोचना चाहिए, इसका उपचार करना चाहिए, यहाँ कहीं पे दूसरे स्थान पर इसको करवाना चाहिए, यहाँ से सफाई करवानी चाहिए, क्योंकि एक historicalplace होने के कारण यहाँ पे जो टूरिस्ट आएंगे उनके, उनके सामने जो इसकी जो छवि पड़ेगी उसको पॉजिटिव लाने के लिए भी प्रशासन को कुछ यहाँ पे सोचना चाहिए। दोस्तों हमारा ये पॉइंट आपको कैसा लगा, ये एक historicalplace कैसा लगा, हमने आपको है ना चीनी के रोज़े के बारे में सारा कुछ बताया। आपको हमारी ये वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट, लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। हम मिलते हैं अपनी नई वीडियो के साथ आगे भी और इतिहास की एक और नई कड़ी को लेकर आपके सामने आएंगे। मिलते हैं फिर अपनी नई वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।